हेलो दोस्तों, मेरा नाम है किशन और आज मैं बात करने वाला हूँ grain growth के बारे में कि आफ्टर recrystallization के बाद जो क्रिस्टल या जो भी हमारा कंपोनेंट है उसका जो स्ट्रक्चर के ग्रेन्स होते हैं उनके साइज़ में किस तरीके से ग्रोथ होता है। ठीक है, तो वीडियो शुरू करते हैं। Just after a metal has recrystallized, कह रहा है कि जैसे ही हम किसी मेटल को रिक्रिस्टलाइज कर देते हैं, the grains are small somewhat regular in shape. जो हमारे ग्रेन्स होते हैं जो कि न्यू फॉर्म होते हैं वो छोटे होते हैं, ठीक है, समवॉट रेगुलर इन शेप, लेकिन वो रेगुलर होते हैं शेप में कि मतलब सेम सेम साइज के सारे रहते हैं बट छोटे रहते हैं। The grains will grow if the temperature is high enough और if the temperature is allowed to exceed the minimum required recrystallization. कह रहा है कि जो ग्रेन है वो ग्रो करते रहेंगे जब तक कि हमारा जो टेम्परेचर है वो बढ़ता रहेगा। ठीक है, अब recrystallization के से अगर हल्का सा भी अधिक होगा या उससे अधिक होगा तो जाहिर सी बात है जो हमारा, अ, ग्रेन का, अ, शेप है, ठीक है, या साइज़ है वो रेगुलर बढ़ता रहेगा। ठीक है, आगे देखते हैं। The, this growth is the result of tendency. कह रहा है जो हमारा ग्रोथ आता है वो रिजल्ट होता है tendency to return to more stable and larger scale. कह रहा है कि जब पहले उसके ऊपर वो जो डिफॉर्मेशन हुई थी, ठीक है, तो हमने recrystallization किया, recrystallization किया ताकि जो उसका ग्रेन का जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसमें जो हमारे ग्रेन्स हैं वो नए बन जाएँ, ठीक है, इसलिए हमने करा। उसकी वजह से वो डक्टाइल हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है, जब हमारा स्ट्रक्चर, सॉरी, जो हमारा ग्रेन होता है वो नया बनता है, वो स्टार्टिंग में क्या होता है, छोटा होता है, और वो फिर क्या चाहता है कि एक मोर स्टेबल वो क्या कर ले, अ, स्टेट अटेन कर ले, ताकि उसको फिर दोबारा से कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, अगर वो स्टेबल नहीं रहेगा, ठीक है, और लार्जर स्टेट पे नहीं रहेगा, तो फिर हल्की सी टेम्परेचर इधर उधर होने पे या हल्की सी मशीनिंग पे उसका क्या है, स्टेट चेंज हो जाएगी, प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी। तो इसलिए वो क्या करता है, मोर स्टेबल होने के लिए या लार्जर स्टेट होने के लिए टेंडेंसी दिखाता है। And appears to depend primarily on the shape of grains. और वो जो भी दिखाता है वो हमारा किस पे होता है, शेप ऑफ ग्रेन्स पे, कि ग्रेन का क्या है, शेप कैसा है। आगे देखते हैं। For any temperature above the recrystallization temperature, कह रहा है कोई भी टेम्परेचर जो कि recrystallization टेम्परेचर से ऊपर है, normally there is a practical maximum size at which the grain will reach equilibrium. कह रहा है कि नॉर्मल तौर पे एक प्रैक्टिकल मैक्सिमम साइज होगा। अब जाहिर सी बात है किसी भी स्ट्रक्चर में जो हमारा ग्रेन है वो इन्फिनिटी तक तो बढ़ेगा नहीं, ठीक है। तो एक नॉर्मल इक्विलिब्रियम रीच हो जाती है उसमें, जिसके बाद उसका साइज़ क्या होता है, बड़ा नहीं होता है, उसके बाद उसका साइज़ इंक्रीज होना लिमिट हो जाता है, ठीक है। And cease to grow appreciably no matter how long they are held at the temperature. उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप उस कंपोनेंट को टेम्परेचर में, उस टेम्परेचर में कितनी देर तक रखते हो, ठीक है। एक नॉर्मल क्या है वो हाई जो भी है उसका साइज़ वो अटेन कर लेने के बाद, ठीक है। There are however certain kind of abnormal grain growth that occur as a result of applied or residual gradient over strain due to non uniform impurity distribution. कह रहा है लेकिन फिर भी कुछ टाइप के एबनॉर्मल असाधारण grain growth हैं, ठीक है, या होते हैं as result of applied और residual grain, uh, gradient over strain due to non uniform impurities. कह रहा है या तो आप उस पर, अ, <clears throat> रेजिडुअल, अ, ग्रेडियंट डाल दो, ठीक है, या स्ट्रेन बढ़ाने की वजह से हो, या नॉन यूनिफॉर्म हमारा क्या हो, ये इम्प्योरिटीज़ की वजह से हो। तो इन चीज़ों की वजह से ऐसी एबनॉर्मल आ जाता है जिसके अंदर उसका साइज़ क्या आता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। And with permit growing very large single grain, और जो कि क्या करता है, परमिट करता है जो हमारे ग्रेन को एक सिंगल ग्रेन बनाने में, वो भी बहुत बड़ा, ठीक है। बस ये नॉर्मल केस था। तो ये था हमारे आज की वीडियो grain growth, ठीक है।